हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको लिपस्टिक घर पर ही बनाना बताऊंगी। आप इससे मन मुताबिक अपनी हर ड्रेस के कलर की मैचिंग की लिपस्टिक बना सकते हैं, क्योंकि इतनी सारी लिपस्टिक हमारे पास होना पॉसिबल नहीं होता है। हम लोग तरह तरह की ड्रेस पहनते हैं, तो आप तरह तरह की लिपस्टिक भी बना सकते हैं घर पर बिल्कुल फ्री में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
तो फ्रेंड्स, घर पर लिपस्टिक बनाने के लिए आपको एक चाहिए होगा लिपस्टिक का खाली ढक्कन। जैसे आप देख सकते हैं कि ये मार्केट में लिपस्टिक आती है और जब हमारी ख़राब हो जाती है तो इसका पूरा खाली जो बॉक्स है वो बचता है। तो इस तरह से मैंने एक अलग से बॉक्स लिया है। अब हम क्या करेंगे कि एक कटोरी लेंगे, कोई सी भी आप बाउल ले सकते हैं, कांच का भी ले सकते हैं। और यहाँ पर लेंगे हम पेट्रोलियम जेली। वैसलीन हमने इसलिए लिया है क्योंकि ये स्पेशल लिप्स के लिए आती है, इससे लिप्स बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं और इसलिए हम इसी से अपनी लिपस्टिक बनाएंगे ताकि हमारे लिप्स को कोई नुकसान ना पहुंचे और हमारे होंठ बिल्कुल सॉफ्ट बने रहें। अब हम लेंगे आई शेडो। आप घर पर भी जो भी आई शेडो इस्तेमाल करती हैं उसी को हम ले लेंगे। अगर आपकी आई शेडो की एक्सपायरी डेट भी निकल गई है तो जिस तरीके से हम बनाने वाले हैं वो आपको आई शेडो उसमें नुकसान भी नहीं करेगा, एक्सपायरी डेट वाला भी। तो अब हम यहाँ पर गुलाबी जो पिंक कलर है इसमें इस कलर की लिपस्टिक बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर हम चम्मच की सहायता से थोड़ी सा आई शेडो निकाल लेंगे। अगर आप बहुत डार्क शेड बनाना चाहती हैं तो थोड़ी सा ज़्यादा ले लें, लेकिन मैं फ़िलहाल लाइट शेड ही बना रही हूँ क्योंकि मैं डार्क लिपस्टिक नहीं पसंद करती हूँ लगाना। तो अब मैं चम्मच की सहायता से थोड़ी सा इसको मिक्स कर दूँगी ज़रा सा इस तरह से। अगर आप इसमें शाइनिंग और ज़्यादा चाहती हैं तो मार्केट में जो ग्लिटर आता है, सूखी किरकिरी आती है स्पार्कलिंग वाली, उसको डाल सकती हैं, तो इससे आपकी और शाइनी लिपस्टिक बन जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी में लिया है एकदम गर्म पानी। अब हम इसमें इस कटोरी को रख देंगे। इसको आपको डायरेक्टली गैस में नहीं मेल्ट करना है, वैसलीन को आपको डबल बॉयलर करना है। इससे ये आपकी हार्मफुल नहीं रहती है, ज़्यादा डायरेक्ट गर्म करने से और ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। तो ये बहुत जेंटली बनने वाली है। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे कि ये गर्म पानी में बिल्कुल मेल्ट होने लगी है। इस तरह से ये हमारी पूरी धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगी। तो मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि पूरी वैसलीन हमारी मेल्ट हो गई है और इसमें जो आई शेडो है वो अच्छे से मिल गया है। फिर भी हम चम्मच की सहायता से एक बार इसको और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये कोई अच्छे से मैश हो जाए। देख सकते हैं आप कितना प्यारा इसका कलर आ रहा है।
तो अब हमने जो लिपस्टिक का खाली बॉक्स लिया था, इस तरह से हमारे यहाँ बहुत सारी लिपस्टिक के बच जाते हैं बॉक्स, तो आप फेंकिया, फेंका मत करिए, उससे मनपसंद की लिपस्टिक बना लिया करिए। लिपलॉज भी आप इसे कह सकती हैं, अगर आप लाइट विषय बनाती हैं तो लिपलॉज या लिप ग्लास बन जाएगा आपका ये, और डार्क शेड में बनाती हैं तो लिपस्टिक बन जाएगी। तो आप इसमें पूरा इसको भर करके रख दें और करीब पाँच मिनट तक के लिए इसे ऐसे ही रखा रहने दें जब तक ये अच्छे से जम ना जाए। तो पाँच मिनट के लिए हम इसको रखा छोड़ देते हैं। तो हमारे पाँच मिनट हो गए हैं। अब देख सकते हैं आप हमारी जो वैसलीन है अच्छे से जम चुकी है। तो हम इसको आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये बढ़िया सी लिपस्टिक बन करके आई है। बहुत अच्छा इसका कलर आया है बिल्कुल नेचुरली, और ये आपके लिप्स को बहुत फ़ायदा करने वाली है। तो मैं आपको इसको लगा करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कि कितना अच्छा कलर आया है। क्योंकि मैंने बहुत लाइट शेड बनाया था तो इस वजह से बहुत डार्क नहीं आया है। अगर आप डार्क बनाना चाहती हैं तो डार्क भी बना सकती हैं। तो ये देखिए कितनी इसमें शाइनिंग आ रही है। तो ये बहुत अच्छी लिपस्टिक बन करके रेडी है। लेकिन मैं आपको एक बार सामने हथेली पर भी इसको लगा करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैं यहाँ पर भी आपको लगा करके दिखाती हूँ कितना प्यारा इसमें शेड आया है इसका। आप डार्क बनाना चाहें तो बना सकती हैं या इसको आप लिप ग्लास की तरह भी यूज कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स अब आप बहुत ही आराम से अपनी मनपसंद लिपस्टिक बना सकती हैं। ये बिल्कुल आपके लिप्स को नुकसान भी नहीं करेगा। आप इसको डेली यूज में लाइट डार्क जितना शेड बनाना चाहती हैं बना सकती हैं।